हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को विज्ञान का सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल कराने वाले हैं, जो आपके 2024 में होने वाले बोर्ड एग्जाम में 100% आने वाले सभी प्रश्न हैं। फ्रेंड्स, ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपके पिछले साल के पेपर में बार बार ये प्रश्न पूछे गए हैं, जो आपके 2023, 2022, 20, 19 और 2018 में ये प्रश्न इतनी बार रिपीट हुआ है कि आपको बता नहीं सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे जितने भी इम्पोर्टेंट सवाल है आपको एक ही वीडियो में सभी प्रश्न आपको मिल जाए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला नंबर का जो सवाल है इसको आपको कैसे हल करना है। फ्रेंड्स देखिए, सवाल आपके सामने है कि किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है तो इसकी वक्रता त्रिज्या होगी। तो फ्रेंड्स देखिए, ऑप्शन है 15 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर, 45 सेंटीमीटर या 60 सेंटीमीटर। तो फ्रेंड्स देखिए, आप सभी को पता होगा कि जो फोकस दूरी होता है, फोकस को एफ से दिखाते हैं और वक्रता त्रिज्या को आर से दिखाते हैं। फोकस दूरी जो होता है, वक्रता त्रिज्या क्या होता है, आधा होता है। क्या होता है, आधा होता है। ठीक है, यहाँ पे फोकस दूरी दिया है कितना, 15। तो चलिए यहाँ पे 15 रख लेते हैं और इस दो का गुणा तिर्यक करेंगे तो दो का गुणा कर लीजिए, तो आर बराबर कितना हो जाए, पंद्रह दूना के तीस सेंटीमीटर। तो आर यानी वक्रता त्रिज्या कितना होगा, 30 सेंटीमीटर। तो इसमें सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आप सभी को ये फार्मूला और इस पर कई बार आप सभी को प्रश्न लगवा चुके हैं, समझ में आ गया। अब देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, दूसरा नंबर का देखिए क्या है। इस प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा कि मानव नेत्र में रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होगा। तो ऑप्शन यहाँ पे चार दिए, इसको ध्यान से पढ़िएगा। सीधा होता है तथा सीधा ही दिखाई देता है, यानी सीधा होता है और सीधा दिखाई देता है। उल्टा होता है तथा उल्टा दिखाई देता है, उल्टा होता है परंतु दिखाई सीधा देता है, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा कि मानव नेत्र में रेटिना जो होता है उस पर बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है आपका, ध्यान दीजिएगा बनता कैसा है आपका, उल्टा बनता है। कैसा बनता है प्रतिबिंब, उल्टा बनता है, लेकिन वो दिखाई कैसा देता है, सीधा दिखाई देता है। कैसा दिखाई देता है प्रतिबिंब, बनने के लिए प्रतिबिंब रेटिना पर उल्टा बनता है, लेकिन दिखाई कैसा देता है, सीधा देता है। इसमें ध्यान से आप सब पढ़िएगा, सीधा होता है तथा सीधा दिखाई देता है, ये वाला ऑप्शन तो हो नहीं सकता आपका सही। उल्टा होता है तथा उल्टा दिखाई देता है, ये भी ऑप्शन गलत है आपका। उल्टा होता है परंतु दिखाई सीधा देता है, तो इसका मतलब ये वाला सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, तीसरा नंबर का सवाल क्या है आपका कि प्रिज्म में श्वेत प्रकाश की किरण के गुजरने पर सबसे अधिकतम विचलन किसमें होता है? ऑप्शन ध्यान से पढ़िए, लाल, पीला, हरा, बैगनी। तो फ्रेंड देखिए, आप हमेशा याद रखिएगा, विचलन से संबंधित आपके सवाल पूछता है कि सबसे अधिक किसमें होता है, ठीक है, और एक पूछता है सबसे कम किसमें होता है, ठीक है। दो प्रश्न आपसे विचलन से संबंधित बनता है। सबसे अधिक याद रखिए किसमें होता है, बैगनी में। सबसे अधिक विचलन किसमें होता है, बैगनी में। सबसे कम विचलन किसमें होता है, लाल में। इन दोनों प्रश्नों का आप जरूर याद रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए, गुजरने पर सबसे अधिक विचलन किसमें होता है, अधिक पूछा जाता है तो किसमें, बैगनी में। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना, इसको कंसेप्चुअल याद रखिएगा। अगला चौथा नंबर का सवाल देखिए कि एक टेस्ला बराबर है, ऑप्शन है वन वेबर प्रति मीटर स्क्वायर बोलेंगे, या वन गॉस के दस माइनस चार घात वाट प्रति मीटर स्क्वायर के, या दस माइनस चार गॉस के। तो एक टेस्ला बराबर तो इसे डायरेक्ट याद रखिएगा, एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा आपका। आपके सामने पांचवा नंबर का सवाल देखिए क्या है कि वैद्युत शक्ति का मात्रक होता है, ऑप्शन है वोल्ट होगा, वाट, एम्पियर या ओम। तो वैद्युत शक्ति है ना, तो वैद्युत शक्ति का मात्रक आप याद रखिएगा कि वाट होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और साथ में याद रखिएगा कि जो वोल्ट होता है विभवांतर का मात्रक होता है, ठीक है। एम्पियर जो होता है आपका किसका होता है, धारा का होता है। इसके अलावा ओम को याद रखिएगा प्रतिरोध का होता है। ये प्रतिरोध से संबंधित जितने भी आपको यहाँ पे बताएं सभी को याद रखिएगा, मात्रक बहुत पूछता है बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। देखिए आपका छठवां नंबर का सवाल ध्यान से देखिए क्या है कि विद्युत जनित्र में विद्युत चुंबकीय प्रेरण होता है, ऑप्शन है क्षेत्र चुंबक में, आर्मेचर में, सर्पी वलय में या विभक्त वलय में। तो विद्युत चुंबक प्रेरण जो होता है क्षेत्रीय चुंबक में होता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन आप याद रखिएगा कि विद्युत चुंबकीय जो प्रेरण होता है कहाँ पे होता है, क्षेत्र चुंबक में होता है, ठीक है। पाँच अगला सवाल देखिए सातवां नंबर का आपका क्या है, समतल दर्पण में फोकस दूरी होता है। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा जो समतल दर्पण होता है उसमें जो फोकस दूरी होता है क्या होता है, अनंत होता है। क्या होता है, अनंत होता है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होता है, तो अनंत होता है। इस प्रश्न को आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका आठवां नंबर का सवाल क्या है, निम्नलिखित में से उष्मा अभि उष्माक्षेपी अभिक्रिया कौन सा है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, C plus O two C O two, जिसमें से आपका चौरानवे दशमलव चार पाँच किलो कैलोरी का उष्मा उत्पन्न हो रहा है, या H two plus I two मिलकर ये होता है, देखिए तो टू एच आई, इसमें से ग्यारह दशमलव आठ दो किलो कैलोरी, या N two plus O two two N O minus तिरालीस दशमलव दो kilo calorie, C plus two S C S two पंद्रह माइनस माइनस पंद्रह दशमलव चार किलो कैलोरी होगा। तो फ्रेंड देखिए उष्मा क्षेपी का पहचान क्या है कि आपका सी ओ टू जो बनता है उसमें से जो उष्मा निकलता है उसको प्लस के माध्यम से दिखाई जाती थी, यहाँ पे प्लस दिखा रहा है तो इसका मतलब होता है कि उष्मा को क्षेपित कर रहा है। इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उष्मा क्षेपी अभिक्रिया क्या है? तो आपका ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका पहचानने का तरीका क्या है कि यदि आपका प्लस इधर दिया रहे और अंक में किलो कैलोरी दिया रहे तो उसमें से इतना उष्मा क्या निकल रहा है? बाहर निकल रहा है, और उष्मा अवशोषित रहता है तो इधर माइनस रहता है ना। तो यदि ये सब अभिक्रिया क्या है? उष्मा अवशोषित अभिक्रिया है, जबकि उष्मा क्षेपी जो है आपका ये वाला अभिक्रिया रहेगा। ठीक है, आप समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर का देखिए, नौवां नंबर का सवाल क्या है कि किसी विलयन की पीएच किसकी माप है। ठीक है, अब यहाँ पे बता रहा है कि पीएच किसकी माप होता है, एच प्लस का, ओ एच माइनस का, ए व बी दोनों या कोई नहीं। तो फ्रेंड जो पीएच मान किसकी माप करता है तो H plus O H minus दोनों का करता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ए व बी दोनों ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रश्न को आप ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले नंबर दसवां नंबर का सवाल देखते हैं। किसी एल्कीन का सूत्र होता है, यहाँ पे आपको एल्कीन का बताना है। देखिए एल्कीन का पहले सूत्र याद रखिएगा, तो एल्कीन का जो सूत्र होता है C N H two N होता है, एच टू एन होता है। यहाँ पे एन का मतलब होता है कितने कार्बन परमाणु की संख्या यहाँ पे दिया गया है ना, तो यहाँ पे C N H two N होता है। अब देखिए यहाँ चार है तो चार का दुगुना आठ होना चाहिए, जो कि ये ऑप्शन गलत हो सकता है। यहाँ चार, चार का दुगुना करेंगे, देखिए यहाँ पे टू एन है ना, तो चार का दुगुना मतलब दो जो संख्या दिया रहेगा वहाँ पे चार का दुगुना करना है, तो चार का दुगुना यहाँ पे गलत है ये भी। देखिए चार, चार दुना के आठ, यानी ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला भी ऑप्शन देख लीजिए, चार दुना के आठ होना चाहिए, जो कि बारह दिया, ये भी ऑप्शन गलत हो गया। तो एल्किन का पूछेगा तो C N H two N होता है। इस तरह आप जैसे बताएं उसका दुगुना आप देख लीजिएगा, यदि दुगुना परमाणु की संख्या होगा तो आप वहाँ पर बता दें एल्किन का सूत्र है ना, तो इसका सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए ग्यारहवां नंबर का सवाल, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र आपको याद रखना है, N A two C O three dot ten H two O C O A O C L two N O H K two C O three होगा। देखिए विरंजक चूर्ण का फार्मूला जरूर याद रखिएगा, बोर्ड के एग्जाम में बहुत पूछता है कि विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या होगा, तो C A O C L two होता है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, इसे जरूर आप याद रखिएगा, C A O C L two. ठीक है, इस प्रश्न को आप जरूर दो बार तीन बार देख के वीडियो को आप जरूर इसको याद रखिएगा। विरंजक चूर्ण का फार्मूला क्या होता है, C A O C L two होता है। ठीक है, अब देखिए आपके सामने बारहवां नंबर का सवाल क्या है, अधातु है, ऑप्शन है के एफ ए एल एन ए। देखिए के मीन्स होता है पोटेशियम, एफ मीन्स होता है फ्लोरीन, एल मतलब होता है एल्युमिनियम, एन ए का मतलब होता है सोडियम। देखिए अधातु पूछा है, जबकि यहाँ पे देखिए आपका जो के होता है मतलब पोटेशियम आपका धातु होता है, एल्युमिनियम क्या है आपका धातु है, सोडियम का आपका धातु के अंतर्गत आता है, जबकि जो फ्लोरीन होता है ये एक अधातु होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर तेरहवां नंबर का सवाल देखते हैं कि प्रोपेनॉल में क्रियात्मक समूह है, आपको सी एच ओ होगा, C double C equal to O होगा, ओ एच होगा, सी डबल ओ एच होगा। तो देखिए यहाँ पे पूछा है प्रोपेनॉल, तो प्रोपेनॉल पूछा है तो यहाँ पे होता है सी इक्वल टू ओ होता है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा कि प्रोपेनॉल में जो क्रियात्मक समूह होता है C double C equal to O होता है, इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर चौदहवां नंबर का सवाल आपका क्या है कि रक्त, देखिए यहाँ पे क्या दिया है कि रक्त में प्लाज्मा, ठीक है, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि रक्त में प्लाज्मा का मात्रा होता है। तो फ्रेंड्स देखिए जो रक्त होता है उसमें प्लाज्मा का जो मात्रा होता है कितना होता है, पचपन प्रतिशत होता है। लेकिन फ्रेंड्स जब ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन में कहीं पचपन प्रतिशत दिया नहीं है, तो पचपन प्रतिशत के नियर अबाउट यानी पचपन से लेके साठ के करीब होता है। कितने होता है, पचपन के, पचपन से लेके साठ के बीच में रक्त में आपका प्लाज्मा की मात्रा पाया जाता है। यहाँ ऑप्शन में देखेंगे तो साठ प्रतिशत दिया है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अब पंद्रहवां नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका कि निम्न में से फाइटो हार्मोन कौन सा है, ठीक है। तो फाइटो हार्मोन बताना है, ऑप्शन है ऑक्सीन होगा, जिब्रेलिन होगा, साइटोकाइनिन होगा या ये सभी। तो फाइटो का फाइटो हार्मोन जो होता है कहाँ पे पाया जाता है, पौधों में पाया जाता है। ये याद रखिएगा कि फाइटो हार्मोन जो होता है पौधों में पाया जाता है, और फाइटो हार्मोन्स के अंतर्गत जो आता है आपका ऑक्सीन आता है, जिब्रेलिन आता है और साइटोकाइनिन, ये तीनों आपका फाइटो हार्मोन के अंतर्गत आता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ना, क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला सवाल देखिए सोलहवां नंबर का सवाल, फेफड़ों से शुद्ध रक्त आता है, ठीक है, आपको बताना जो फेफड़ा है उससे शुद्ध रक्त किसके द्वारा आता है, बाएं अलिंद में आता है, दाएँ अलिंद में, बाएँ नीले में या दाएँ नीले में। तो फिर आप याद रखिएगा जो फेफड़ा है उससे आपका शुद्ध रक्त जो आता है वो बाएँ अलिंद में आता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जितने भी प्रश्न आपको बता रहे हैं फ्रेंड्स, इसे एक दो बार वीडियो देख के जरूर सभी प्रश्नों को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। सत्रहवां नंबर का सवाल ध्यान से देखिए कि पुष्प में कितने भाग होते हैं। तो फ्रेंड्स आपका जो पुष्प होता है ना उसमें कितना भाग होता है आपको बताना है, तीन, चार, पाँच या छः। तो फ्रेंड्स जो पुष्प होता है ना उसमें याद रखिएगा जो पुष्प होता है उसमें टोटल कितने भाग होते हैं, चार भाग होते हैं ना। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला सवाल अठारहवां देखिए, जाइगोट में गुणसूत्रों की संख्या होती है चार यक्स, तीन यक्स, दो यक्स या यक्स। तो देखिए जाइगोट जो होता है जिसमें एक मादा का होता है, एक का होता है नर का होता है। इसमें जो गुणसूत्रों की संख्या होता है एक मादा का गुणसूत्र होता है, एक नर का गुणसूत्र होता है, ठीक है।
नर का गुणसूत्र। तो इस प्रकार एक यहाँ से लेंगे, एक यहाँ से एक्स, एक्स एक्स मिलके कितना हो जाए टू एक्स। तो एक जाइगोट में क्या होता है कि एक मादा का गुणसूत्र लेंगे और एक नर का गुणसूत्र होता है, तो उस तरह जाइगोट बनता है। तो इसका जाइगोट में गुणसूत्र की संख्या कितना हो जाएगा, टू एक्स होगा। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा जाइगोट। ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पादपों में जाइलम उत्तरदायी है। देखिए आपको हमेशा बार बार बता रहे हैं कि एक जाइलम होता है, एक फ्लोएम होता है। आप जरूर इस प्रश्न को याद रखिएगा, आपको जाइलम या फ्लोएम में से जरूर प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में देता है। तो जाइलम उत्तरदायी होता है। देखिए इसको याद करने का तरीका क्या है, यहाँ से ज लीजिए, बार बार बताते हैं, ज लीजिए और यहाँ से ल ले लीजिए, इस तरह बना जल। तो जाइलम से क्या हुआ, जल। अब जल यानी कि पादप में जाइलम का मेन कार्य क्या होता है, तो जल का वहन, जल आ रहा है तो जल का वहन कौन करता है, जाइलम करता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा भोजन का वहन पूछता है तो फ्लोएम याद रखिए, क्या याद रखना है आपको, फ्लोएम, ठीक। फ्लोएम जो होता है पादप में भोजन का वहन करता है, जाइलम किसका वहन करता है, जल का। इस प्रश्न को जरूर याद रखिएगा। अगला सवाल देखिए बीसवां नंबर का क्या है आपका, डीएनए पाया जाता है। ऑप्शन है कोशिका द्रव्य में, केंद्रक द्रव्य में, केंद्रिका में या केंद्रक में। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा जो डीएनए पाया जाता है कहाँ पे पाया जाता है, नाभिक में। कहाँ पे, नाभिक में। या इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया सुने होंगे, माइटोकॉन्ड्रिया, कांड्रिया, ठीक है। देखिए आपको जो डीएनए पाया जाता है नाभिक में या माइटोकॉन्ड्रिया में, और नाभिक क्या होता है, केंद्रक ही कहते हैं ना, इसको क्या कहते हैं, नाभिक को केंद्रक कहते हैं। इसमें देखिए डीएनए कहाँ पे पाया जाता है, केंद्रक में, तो इसका सही जवाब बी डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप सभी को 20 मोस्ट ऐसे इंपॉर्टेंट प्रश्न कराए हैं जो आपके बोर्ड की परीक्षा में बार बार ये प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इन प्रश्नों को वीडियो के एक दो बार देख के जरूर इन प्रश्नों को याद रखिएगा, इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट प्रश्न आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।